हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। तो चलिए दोस्तों, एक नए सेशन में आप सभी का स्वागत है और ये क्लास जो होने वाला है दोस्तों, यानी कि BSPHCL 2018 का जो पेपर हुआ था 28 नवंबर का, वो प्रीवियस पेपर ओरिजिनल पेपर है। तो आप लोग वीडियो में इन तक ज़रूर बने रहिएगा। साथ ही साथ आप लोगों को ये पता चल जाएगा कि एग्जाम में किस प्रकार से प्रश्न यानी कि पूछा जाता है। और आप लोग बहुत सारा वीडियो देखे होंगे और बहुत सारे टीचर जो बताए होंगे कि इसका एग्ज़ाम जो है टीसीएस करा रहे हैं, ठीक है। तो टीसीएस करा रहा है तो इसका टेंडर का कोई डिसाइड नहीं हुआ है, वैसे ही वीडियो बना के अपने मन से कह रहे हैं। हाँ, लेकिन ये है कि 90% जो है, ठीक है ना, 90% जो एग्ज़ाम टीसीएस ही कराएंगे, लेकिन पूरा कन्फर्म नहीं है। लेकिन वो लोग जो बता रहे हैं कि पूरा कह रहे हैं कि टीसीएस ही कराएगा, तो 90% इसलिए कराएगा क्योंकि टीसीएस के पास जो है काफ़ी ज़्यादा यानी कि टेंडर है। एमटीएस का एग्ज़ाम वही कराता है, सीजीएल का कराता है, सीएचएसएल का कराता है, तो काफ़ी यानी कि उसके पास जो है समझिए कि किसी व्यक्ति के पास जैसे कि टाइम नहीं रहता है तो वो काम करने से मना कर देता है। तो हो सकता है मैं भी BSPHCL के साथ हो इसके साथ, लेकिन अगर होगा तो एग्ज़ाम जो है नवंबर के बाद ही होगा, इससे पहले एग्ज़ाम होगा नहीं या नवंबर में होगा, ठीक है ना, ये ध्यान में रखिएगा आप लोग। तो चलिए टाइम कमाए हुए प्रश्न से स्टार्ट करते हैं, वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा। पहला प्रश्न है कि इलेक्ट्रिकल बेल में किस प्रकार के चुंबक का इस्तेमाल किया जाता है। किसमें कहा रहा है दोस्तों, तो इलेक्ट्रिकल बेल में कहा रहा है। और इलेक्ट्रिकल यानी कि बेल जो होता है दोस्तों, उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट हम प्रयोग करते हैं। किस प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेट का हम प्रयोग करते हैं, ठीक है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेट का प्रयोग करते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेट हम क्यों प्रयोग करते हैं, क्योंकि देखिए जब सप्लाई देते हैं तो इसमें मैग्नेट का गुण, गुण रहता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट का मतलब ये हुआ कि जब हम सप्लाई देते हैं तो इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट का गुण, गुण रहता है। तो इसमें से सप्लाई को हटा दिया जाता है तो वह एक पदार्थ के रूप में, ठीक है ना, एक जो पदार्थ होता है जो चालक पदार्थ या मेटल के रूप में उसे बोल सकते हैं, मेटल का गुण धारण कर लेता है। जब फिर सप्लाई देते हैं फिर वो मैग्नेट बन जाता है। तो इस प्रक्रिया को जो दोस्तों बेल, बेल में जो लगाया जाता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेट लगाया जाता है। ऑप्शन किसमें दिया है इलेक्ट्रोमैग्नेट, तो ऑप्शन डी में दिया है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाएगा दोस्तों तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि घरेलू मिक्सर में किस प्रकार के विद्युत मोटर का प्रयोग किया जाता है। किसका बात पूछ रहा है भाई, तो मिक्सर का पूछ रहा है। और मिक्सर में मेनली रूप से जो मोटर का हम प्रयोग लेते हैं, ठीक है ना, वो यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग करते हैं। किसका, यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग किया जाता है। अब रही बात कि यूनिवर्सल मोटर जो वर्क करता है किस किस पे वर्क करता है, तो यूनिवर्सल मोटर जो है एसी पे भी काम करता है, साथ ही साथ यानी कि डीसी पे भी वर्क करता है, यानी कि एसी और डीसी दोनों पे ये काम करता है। कौन सा मोटर, तो यूनिवर्सल मोटर, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन डी में दिया है यूनिवर्सल मोटर, तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। वहीं पे जो ऑप्शन सी दिया हुआ है, ये क्या है, शेडेड मोटर है। तो शेडेड मोटर का जो उपयोग किया जाता है तो छोटे खिलौने में किया जाता है। किसमें, खिलौना में किया जाता है। साथ ही साथ इसका जो इफिशियंसी होता है यानी कि जो दक्षता होता है वो पाँच से लेकर के पैंतीस परसेंट तक होता है। कितना होता है? पाँच से पैंतीस परसेंट तक होता है। ये भी ध्यान में रख लीजिएगा, काहे कि इससे भी प्रश्न काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है और बनता भी है। ऐसा कौन सा मोटर है जो बिना लोड को नहीं चला सकते हैं? तो बिना लोड को जो नहीं चलाएंगे दोस्तों वो डीसी सीरीज मोटर है। कौन सा है? तो डीसी सीरीज मोटर को बिना लोड से नहीं चलाएंगे। बिना लोड से इसलिए नहीं चलाएंगे क्योंकि इसका जो गति हो जाएगा काफ़ी भयानक हो जाएगा। भयानक होने के बाद क्या हो सकता है? तो उसका वाइंडिंग जो है जल जाएगा या क्षतिपूर्ति हो जाएगा। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा स्पीड से ये घूमता है। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया निम्नलिखित कथनों को पढ़े और सही विकल्प का चयन करना है। ऑप्शन ए में दिया है लेप वाइंडिंग उच्च करंट वाली डीसी जनरेटर के लिए बेहतर माना जाता है, ये बात तो सही है भैया। बी में कहा रहा है कि वेव वाइंडिंग निम्न करंट उच्च वोल्टेज, ये भी बात सही है कि वेव वाइंडिंग में यानी कि निम्न करंट होता है और वोल्टेज का वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होता है। तो सबसे पहले यानी कि वाइंडिंग पे बात कर लेते हैं। किस पे? वाइंडिंग पे बात कर लेते हैं। ठीक है, तो वाइंडिंग मेनली रूप से दो प्रकार का होता है। कितना होता है? दो प्रकार का होता है। एक लेप वाइंडिंग होता है, ठीक है, एक क्या होता है तो लेप वाइंडिंग होता है, और दूसरा जो होता है, ठीक है ना, लेप वाइंडिंग होता है, दूसरा जो है वेव वाइंडिंग होता है। ठीक है ना। अब प्रश्न एग्जाम में बनता है कि लेप वाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या क्या होता है, तो पोल की संख्या के बराबर होता है। क्या होता है भाई? तो पोल की संख्या के बराबर होता है। अगर वेव वाइंडिंग में पूछ लेगा कि समांतर पथों की संख्या क्या होता है, तो इसमें जो होता है दोस्तों हमेशा क्या होता है, दो होता है। कितना होता है समांतर पथों की संख्या? हमेशा दो होता है, ये ध्यान में रखिएगा। हाँ, सिंप्लेक्स है या डुप्लेक्स है या ट्रिप्लेक्स है, उस पर डिपेंड करेगा, लेकिन इसमें जो है समांतर पथों की संख्या हमेशा दो रहने वाला है। अब रही बात कि इसमें जो है इसको, इसका जो उपयोग की रही बात, तो उपयोग जो किया जाता है लेप वाइंडिंग का, ये आर्मेचर आर्क वेल्डिंग में किया जाता है, क्योंकि लेप वाइंडिंग का जो करंट का वैल्यू होता है ज़्यादा होता है। क्या होता है? आई ज़्यादा होता है और वोल्टेज का वैल्यू क्या होता है तो कम होता है, ये ध्यान में रखिएगा। लेकिन वेव वाइंडिंग में क्या होता है दोस्तों, तो वोल्टेज का वैल्यू ज़्यादा होता है और साथ ही साथ करंट का वैल्यू क्या होता है तो कम होता है, ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ से प्रश्न स्पष्ट हो गया, आंसर भी मिल गया हमको कि ये बात जो कह रहा है कथन और प्रश्न में, इसमें जो कह रहा है ये सही कह रहा है दोनों। लेप वाइंडिंग में उच्च करंट होता है, बात सही है, ठीक है ना, और वेव वाइंडिंग में यानी कि निम्न करंट होता है, वोल्टेज ऊंच होता है, ये भी बात सही है। तो दोनों सही है। ऑप्शन, ऑप्शन किसमें दिया हुआ है? ए में कह रहा है कि पहला जो दिया हुआ है सही है, दूसरा गलत है, तो ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन बी में जो दिया हुआ है सही और सही दिया हुआ है, तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन इसका करेक्ट जो होगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया है पार्क जैसे खुले स्थान के लिए यानी कि सबसे अधिक उपयुक्त लाइटिंग कौन सी है जो ऊर्ध्वाधर रूप में काम करती है। किसमें कह रहा है भाई? तो पार्क में कह रहा है, ठीक है ना। किसमें कह रहा है? तो पार्क में कह रहा है। और पार्क में मेनली रूप से जो लाइटिंग का हम प्रयोग करते हैं उस लाइट का नाम जो है दोस्तों, देखिए पहले या अब की हम बात कर लेते हैं, ठीक है ना। अभी जो प्रयोग किया जाता है आप लोगों को ऑप्शन के ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा, ठीक है ना। इसमें वेपर लैम्प का भी प्रयोग किया जाता है। किसमें?
वेपर लैम्प का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। लेकिन अब स्टेडियम की अगर बात कर लिया जाएगा तो इसमें मेटल हैलाइड लैम्प का प्रयोग किया जाता है। किसमें? मेटल हैलाइड लैम्प का, ठीक है ना। मेटल हैलाइड लैम्प जो होता है स्टेडियम में अब प्रयोग, प्रयोग में लिया जाता है, लेकिन पार्क में जो है दोस्तों मेनली रूप से वो vacuum lamp sorry vapour lamp का ही प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए में कहा मरकरी वेपर लैम्प, हाँ वो भी कौन सा वेपर लैम्प, तो मरकरी वेपर लैम्प का प्रयोग किया जाता है, ना कि सोडियम वेपर लैम्प का किया जाता है, ठीक है ना। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो मरकरी वेपर लैम्प हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया है। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है ना। क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है क्वेश्चन में है कि स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर के स्टेटर में दो वाइंडिंग होती है, जिन्हें रनिंग वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग कहा जाता है। स्टार्टिंग वाइंडिंग में डैश। तो देखिए दोस्तों स्प्लिट है पहले कि स्प्लिट फेज दिया हुआ है, ठीक है। तो स्प्लिट फेज जो दिया हुआ है किस प्रकार का मोटर है, तो सीधा सी बात है कि ये सिंगल फेज मोटर है, ठीक है। यहाँ से क्लियर हो गया पॉइंट। अब रही इसमें दो गो वाइंडिंग होता है, ठीक है। एक कौन सा वाइंडिंग होता है, तो एक रनिंग वाइंडिंग होता है, दूसरा जो होता है दोस्तों वो स्टार्टिंग वाइंडिंग होता है, ठीक है ना। एक क्या होता है, रनिंग वाइंडिंग, ठीक है, रनिंग वाइंडिंग होता है, और दूसरा जो होता है दोस्तों क्या होता है, तो स्टार्टिंग वाइंडिंग होता है, ठीक है। अब चलिए, अब रही बात कि स्टार्टिंग वाइंडिंग में क्या होता है, तो स्टार्टिंग वाइंडिंग में जो प्रतिरोध का जो वैल्यू होता है, ठीक है, और रनिंग वाइंडिंग में जो प्रतिरोध का वैल्यू होता है, ठीक है ना, तो starting winding sorry running winding में जो प्रतिरोध का वैल्यू होता है वो कम होता है। क्या होता है भाई, तो प्रतिरोध का वैल्यू कम होता है और इंडक्टेंस जो होता है इसका वैल्यू काफ़ी ज़्यादा यानी कि ऊंच होता है, ठीक है। यहाँ से पॉइंट क्लियर। अब रही बात की स्टार्टिंग वाइंडिंग में, तो स्टार्टिंग वाइंडिंग में प्रतिरोध का वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होता है, जबकि इंडक्टेंस का जो वैल्यू होता है वो आ, आ, क्या होता है, तो काफ़ी यानी कि कम होता है, ठीक है, कम होता है। तो यहाँ से जो है आप लोगों को आंसर इस प्रश्न का मिल जाएगा। ये मैं कह रहा है कि कम प्रतिरोध, तो स्टार्टिंग वाइंडिंग में कम प्रतिरोध नहीं होता है, वो रनिंग वाइंडिंग में कम प्रतिरोध होता है, तो पहला ऑप्शन कैंसिल हो गया। दो में दिया है उच्च प्रतिरोध और साथ ही साथ कम प्रतिरोध, तो राइट आंसर यही होगा, क्योंकि स्टार्टिंग वाइंडिंग का पूछ रहा है और स्टार्टिंग वाइंडिंग में यानी कि प्रतिरोध का वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होने वाला है और रेसिस्टेंस का जो वैल्यू होने वाला है दोस्तों, सॉरी इंडक्टेंस का जो वैल्यू होने वाला है वो कम होने वाला है, ठीक है ना। तो ऑप्शन जो होगा दोस्तों राइट आंसर इसका बी सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा? बी सही हो जाएगा, क्योंकि बी में जो दिया हुआ है उच्च प्रतिरोध दिया हुआ है और कम इंडक्टेंस दिया हुआ है, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। चलिए, तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ से तक प्रश्न एग्जाम में बन चुका है। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को इसका यानी कि स्टार्टिंग वाइंडिंग का पूछ लिया है, तो हो सकता है कहीं रनिंग वाइंडिंग का पूछ ले, तो आपको इस फंडा को यानी कि ध्यान में रखना होगा, ठीक है ना, ताकि आप लोगों का एग्जाम में प्रश्न छूटे ना। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं।
अगला प्रश्न है कि एक ठोस ईंधन का कैलोरीजन मान किसमें व्यक्त किया जाता है? किसका कह रहा है? तो ठोस ईंधन का कह रहा है, है ना, ठोस ईंधन का कह रहा है। और ठोस ईंधन का कैलोरीजल मान पूछ रहा है, ठीक है ना। तो यूनिट अगर पूछता तो ठोस ईंधन का कह रहा है, यहाँ पे ईंधन दे दिया है। अगर ठोस कौन का पूछता तो एस्टेरेडियन हो जाता है, ठीक है ना, एस्टेरेडियन हो जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, तो यहाँ पे जो पूछ रहा है ना, ये पूछ रहा है कि ईंधन का, तो ईंधन का जो होता है दोस्तों कैलोरी प्रति ग्राम होता है। कितना होता है? कैलोरी प्रति ग्राम होता है। ऑप्शन किसमें दिया है कैलोरी प्रति ग्राम? तो ये जो दिया हुआ है दोस्तों ऑप्शन सी में दिया हुआ है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाएगा तो ऑप्शन राइट इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ आप लोग सारा प्रश्न को अच्छा से समझे होंगे। अगर कोई भी प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट है और अगर आप लोग प्रीवियस पेपर लेना चाहते हैं तो इस डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप लोग उसको ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ अगर मेंबरशिप प्लान ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी आप लोग कर सकते हैं। आप लोगों को काफ़ी अच्छा से वहाँ पे गाइड किया जाएगा कि एग्जाम में प्रश्न किस प्रकार का बनेगा। साथ ही साथ सारा मटेरियल आप लोगों को मिलेगा, चाहे थ्योरी का हो या टेक्निकल का हो या कंप्यूटर का, कंप्यूटर का हो, ठीक है ना। सबका वीडियो आपको लोगों को जो है प्रैक्टिस सेट के साथ साथ प्रीवियस पेपर और उसके साथ साथ यानी कि हैंड नोट्स और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का भी हैंड नोट्स मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।